Hi friends, welcome to Ruby's crafty kitchen. Friends, आज की रेसिपी मेरे एक छोटे से नन्हे से सब्सक्राइबर के लिए है। हमारी एक फैमिली फ्रेंड्स है, उनका एक बेटा है, तो उसका कॉल आया, आंटी आज हम आपके घर आ रहे हैं और मैं आपकी वीडियो देखता हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है, आप बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बनाते हो, तो आज मेरे लिए क्या स्पेशल बनाओगे? तो मैं सोच में पड़ गई कि मैं ऐसा क्या बनाऊँ कि उस बच्चे को मैं स्पेशल फील करा सकूँ कि मैंने स्पेशली उसके लिए बनाया है, क्योंकि मेरे हाथों के चॉकलेट और केक तो उसने बहुत खाया है। तो आज मैंने उसके लिए ये बनाया है एक डिफरेंट स्टाइल का समोसा, ताकि उसके पेरेंट्स भी इंजॉय करें और वो भी स्पेशल फील कर सके। तो चलिए देखिए मैंने इसे कैसे बनाया है। तो इसे बनाने के लिए घर में मसाला तैयार करूँगी। उसके लिए मैंने एक छोटा चम्मच जीरा, खड़ी धनिया, थोड़ी सी काली मिर्च लिया है और ये है सफ़ेद तिल और तीन चार कलियां हैं लहसुन की और ये तीन चार पीस काजू के हैं, थोड़े से Curry Leaves और ये तीन छोटी छोटी मैंने लाल मिर्चें। और इनको हमको सूखा भून के और एक अच्छा सा मैं मसाला तैयार करूंगी घर में ही। और धीमी आंच पे भूनेंगे ताकि ये भून भी जाए लेकिन जले नहीं, बस खुशबू आ जाए, अच्छे से लाल हो जाए। ये देखिए बहुत ज़्यादा नहीं, बस हल्का सा निकल गया है। और इसे मैंने हल्का सा दरदरा पीसा है, बहुत दरदरा नहीं है लेकिन हल्का है, दरदरा ही मैंने इसे पीस के तैयार कर लिया है। अब चलते हैं हम मैदा तैयार करेंगे। तो एक कटोरी मैदे को मैं दो पार्ट में डिवाइड करके आधा आधा अलग अलग तरीके से इसे गूंथूंगी। तो आधा मैदा मैंने बर्तन में डाल दिया है और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक और ये है Oil और ये लिया है मैंने एक चम्मच हरी धनिए की चटनी और ये मैंने बनाया है पालक की प्यूरी। बच्चे को हेल्दी खिलाना है, उसे बताना है कि सब कुछ खा सकते हैं। तो इस पालक की प्यूरी से मैं इस मैदे को तैयार करूंगी। थोड़ा-थोड़ा मैं डाल के इसका मैदा पानी नहीं डालूंगी, इसी से इसका मैदा तैयार करूंगी। तो चलिए इसको मैं मार के मैदा तैयार कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे वीडियो को लाइक किया करिए और अगर चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो ये फ्रेंड्स मैंने टाइट सा मैदा मार के तैयार कर लिया है और अब चलते हैं हम दूसरा मैदा तैयार करेंगे। हमें मैदे को टाइट ही गूंथना है। उसमें भी मैंने नमक मिला दिया, Ajwain मिला दिया है और थोड़ा सा Oil डाल के हम इस वाले मैदे को थोड़ी देर के लिए इस तरीके से मोयन कर देंगे। Oil की ज़रूरत होगी तो थोड़ा Oil और डाल देंगे और फिर पानी डाल के टाइट सा हमें मैदा तैयार करना है। तो कि हमें इस वाले पार्ट को थोड़ा सा खस्ता ज़्यादा करना है। तो ये दोनों मैदे मैंने तैयार करके रेस्ट करने के लिए रख दिया है। अब चलते हैं Stuffing बनाने के लिए। तो पैन में मैंने डाला है एक चम्मच तेल, इसमें लगा देंगे जीरे का तड़का और दो मिर्चें बारीक कट करके मैंने डाल दी हैं।
अब इसमें डाला है एक बारीक कटा हुआ प्याज और इसको भी गुलाबी होने तक अच्छे से भून लेंगे। फ्रेंड्स, ये रेसिपी बनानी बिल्कुल टफ नहीं है, लेकिन इतनी अच्छी लगती, इतनी प्रेजेंटेबल होती है कि मैं क्या बताऊँ। और ये मैंने बॉईल किए हुए दो आलू को मैश कर रखा था, इसे भी डाल के अच्छे से भून लेंगे। थोड़ी देर अच्छे से जब भून जाएगा तब हम इसमें डालेंगे अपने तैयार किया हुआ जो मसाला हमने तैयार किया है ना, उसको अपने हिसाब से डाल देंगे। मैं एक ही चम्मच डाल दे रही हूँ और इसमें डाल दिया है मैंने आधा चम्मच आमचूर पाउडर। यहाँ पे नींबू का रस भी इस्तेमाल कर सकते हैं और थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक। और इन सबको डालने के बाद थोड़ी देर हम और अच्छे से भून लेंगे ताकि सारे मसाले अच्छे से आलू में मिक्स हो जाएं। और ये मसाला अच्छे से हमारा भून लेंगे। ये देखिए मसाला अच्छे से तैयार हो गया। ऊपर से थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाल देंगे और मसाले को थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। और उसके बाद बनाएंगे हम अपने फर्स्ट क्लास से टटल। और ये रेसिपी फ्रेंड्स बिल्कुल इजी है, बहुत टफ नहीं है, बस छोटी छोटी चीज़ें ध्यान करके रख चल बनाएंगे एकदम परफेक्ट। अब इस ग्रीन वाले आटे से ना हम एक बड़ी सी पूड़ी बेलेंगे। वैसे हमें छोटी छोटी पूड़ियाँ चाहिए, लेकिन छोटी पूड़ियाँ एक बराबर नहीं हो पाएंगी, इसलिए मैं एक साथ बड़ी सी रोटी बेल लेती हूँ। और इसके बाद इस छोटी कटोरी से मैं इसके छोटे छोटे पीसेस कट कर लूँगी ताकि ये मेरे तीन चार पीस एक साथ निकल जाए। तो इस तरीके से मैं रख के और इसी को प्रेस करके और ये निकाल लेती हूँ। एक बराबर साइज़ निकालने के लिए ही हमें ये, इससे मैं ये कट कर रही हूँ। पूड़ियाँ हमें छोटी छोटी साइज़ का ही लेना है, बहुत बड़ा लेंगे तो हमें तलने, बहुत बड़ा बना लो तो फिर तलने में थोड़ा सा लगता है। ये देखिए हमने मेरी इसमें से एक रोटी से चार छोटी छोटी ही पूड़ियाँ निकल के आई। अब ये आलू का जो हमने मसाला तैयार किया था ना, उसके मैंने छोटा सा एक पीस लेके और रोल करके एक पूड़ी के ऊपर रख दिया है। अब हम दूसरी वाली पूड़ी को उठा के इसके ऊपर रखेंगे। इससे पहले फ्रेंड्स नीचे वाली पूड़ी के ना चारों तरफ अच्छे से हमें पानी लगा लेना है। मैंने पहले नहीं लगाया, मैं भूल गई थी, मैं अब लगाऊंगी। लेकिन आप आलू लगाने के बाद चारों तरफ अच्छे से पानी लगा के और इस तरीके से फिंगर से दबाते हुए हमें चारों तरफ अच्छे से एक पूड़ी को दूसरी की पूड़ी के ऊपर अच्छे से चिपका देना है। हमें आलू को प्रेस नहीं करना है क्योंकि आलू उभरा हुआ ही रहेगा। हमें टटल की पीठ बनानी है जिससे ये उसकी पीठ उभरी उभरी रहती है ना, इस तरीके से सिर्फ साइड से दबा देंगे। और यहाँ पे भी मैं साइड में पानी लगा देती हूँ अच्छे से ताकि पूड़ी अच्छे से चिपक जाए। ये बहुत अच्छे से चिपक जाती है। इसको मैं बना के रख दूंगी और तलूंगी गर्मा गर्म जब गेस्ट आ जाएंगे तब। तो ये तब तक तो ये बहुत अच्छे से चिपक के सेट हो जाती है। और ये सफ़ेद वाले मैदे से मैंने तीन पोर्शन लिया है एक बराबर साइज़ के छोटे छोटे, और दो के मैं इस तरीके से हल्का सा लंबा सा करके और उनके पैर बनाऊंगी।
इसे कछुए के पैर बनेंगे और एक से बनेगा कछुए का फेस। तो एक को करने के लिए हल्का सा साइड से हम पतला रखेंगे और सामने वाले पोर्शन को मोटा रखेंगे, जिससे हमें फेस बनाना है, और पैर वाले पोर्शन को दोनों साइड से बनाएंगे। ये देखिए, पैर बनाने के लिए मैंने एक साइड से इधर से मोड़ के रख दिया है और दूसरे को उधर से ऐसे मोड़ के एक दूसरे के बगल में रख दिया है। अब हम बीच में लगाएंगे अच्छे से पानी। इस तरीके से हमने पानी लगा लिया और दोनों को आपस में इस तरीके से अच्छे से प्रेस करके चिपका देंगे और ये बहुत अच्छे से आपस में चिपक जाएगा। और फिर लगाएंगे ऊपर से पानी और पतले वाले पोर्शन को इसके पास रख देंगे, बस थोड़ा सा ही, और ये बहुत अच्छे से चिपक जाएगा। और हल्क नीचे पालक का जो हमने फिलिंग वाला बनाया था, आलू की फिलिंग, उसके पीछे भी पानी लगा के और इसको हम इसके ऊपर रख देंगे, हल्का सा प्रेस कर देंगे। ठंडा थोड़ी देर बाद ये अपने आप ही चिपक जाएगा। ये देखिए, अब इस फॉर्क से मैं हल्का सा एक पैर के हल्का सा प्रेस करूंगी ना, तो ये इसकी कछुए की उंगलियां बनके तैयार हो जाएंगी। ये देखिए, फर्स्ट क्लास से लग रहा है ना खूबसूरत से। अभी तो बाकी है, अब बनाएंगे हम इनका फेस। तो कैंची से ना बीच वाले पोर्शन को ऐसे ये कट करेंगे ना फ्रेंड्स, तो ये शार्प टाइप का पॉइंट निकल आता है और ये कछुए का मुंह बन के तैयार हो जाएगा। थोड़ी सी फिनिशिंग में और कर देती हूँ, बस हल्का सा कटलर से लगाएंगे और ये हो गया। अब लौंग या काली मिर्च, ये किसी से भी हम बनाएंगे इसकी आंखें। लेकिन फ्रेंड्स, मैंने ये देखा कि काली मिर्च से ज़्यादा अच्छा लग रहा था। पहले मैंने लौंग लगा दिया था, फिर मैंने दूसरे सारे में मैंने काली मिर्च लगाया, तो काली मिर्च से ज़्यादा अच्छा ही लग रहा था देखने में। अब मैं इसको उठा के प्लेट में रख के आपको दिखाती हूँ। और फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छा बनके तैयार होता है। इसको धीमी आंच पे ना एक एक को ही तलना है, एक साथ ज़्यादा नहीं तलेंगे। और धीमी आंच पे करेंगे ना फ्रेंड, तो ये बहुत ही खस्ते कुरकुरे ऊपर तो समोसे की फीलिंग एंजॉय करेंगे और नीचे ना एकदम मठरी जैसी फीलिंग ये वाइट वाले इनकी बॉडी और पैर से आएगा, जब धीमी आंच पे आप आराम से इसको तलेंगे तो। और इसकी पीठ पे मैंने एक साथ ये सारे तैयार कर लिए हैं फ्रेंड्स। और ये मैंने उनके आने के बाद गर्मा गर्म तला था, इसलिए मैं शूट नहीं कर पाई। और ये बहुत ही अच्छे बन के तैयार हुए थे, बच्चा इतना खुश हो गया कि मैं क्या बताऊं। और ये देखिए, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आई, सिर्फ एक दो के मेरी आंखें निकल गई थी, काली मिर्च अलग हो गया था, बाकी सबकी सेट रही। और ये फर्स्ट क्लास ही कुरकुरी चटपटी अच्छी सी बन गई। फ्रेंड्स, अगर रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए।